ये स्पष्ट प्रमाण है इस बात का कि माया अच्छे से समझ रही है कि खतरा वास्तविक है। मैं लोगों से एक बात कहा करता हूँ, जो लोग मेरी किताबें पढ़ते हैं वो हो सकता है न समझ पा रहे हों कि मैं कौन हूँ। जो लोग मेरी किताबें पढ़ते हैं हो सकता है वो न समझ पा रहे हों कि बात क्या कही जा रही है, लेकिन जो लोग बच के निकल जाते हैं, चाहे सत्र में नहीं होते, चाहे किताबों से बचते हैं, चाहे वीडियो से बचते हैं, वो कहीं ज़्यादा समझते हैं कि मैं कौन हूं और मैं क्या बात कह रहा हूं। क्योंकि आप कन्नी काट रहे हो, इसी से जाहिर होता है कि आप जानते हो कि अगर आपने वो पढ़ा जो आपके सामने है तो आपको बड़ा भारी नुकसान हो जाना है। ऐसे समझो कि अगर अहंकार या माया ये जानते होते कि वो किताबें उन पर चोट नहीं करेंगी, कोई असर नहीं करेंगी, झूठी हैं, नकली हैं, तो उन्हें कोई समस्या ही नहीं होती। वो कहते ले आओ कौन सी किताब पढ़नी है, अरे हमने बहुत किताबें पढ़ ली और बहुत किताबें पचा गए। अहंकार को दिख रहा है कि ये किताब अगर पढ़ी तो खतरा हो जाना है। अहंकार उस किताब को छुएगा ही नहीं, दूर दूर भागेगा, कहेगा इसको मत पढ़ लेना, इसको पढ़ा तो मिटोगे। इससे ये पता चलता है कि अहंकार अपनी रक्षा को उद्यत है, और इससे ये भी पता चलता है कि अहंकार जान गया है कि वो झूठा है और उसके मिटने का समय आ रहा है। वो बस किसी तरीके से इधर उधर वो उपद्रव करके, ये इनके प्रकारेण कोई आपत उपाय करके कुछ दिनों तक अपने मिटने को टालना चाहता है। बहुत दिन तक टाल नहीं पाएगा, हम्म? बहुत दिन तक टाल नहीं पाएगा अगर कोई पलायन ही ना कर जाए तो। पर इस समय बड़ा खतरा उठता है पलायन का। ऐसे मौकों पर माया जो उपाय लगाती है वो ये है कि दूर हो जाओ, क्योंकि बचने का एक ही तरीका है, शक्ल ही मत देखो, कान में शब्द ही न पड़ने दो, दूर हो जाओ। वो दूरी भी चलेगी नहीं, वो बस एक आपातकालीन उपाय है माया का। वो उपाय भी कुछ दिन तक चलेगा, कुछ समय तक दूरी बनी रहेगी, फिर लौट के वापस आना ही पड़ेगा।
जी।
लेकिन ये बताओ कि अगर छः महीने बाद कोई वापस आता है तो ये छः महीने तो व्यर्थ गए ना। माया ने इतनी तो जीत हासिल ही कर ली कि उसने तुम्हारे छः महीने व्यर्थ कर दिए।
छह महीनों का क्या पता, जीवन की धारा है किधर को बहा ले जाए। छह महीने छह साल भी बन सकते हैं। और ये खूब होता है, एक बार छिटके तो छिटकते ही जाते हो, एक बार फिसले तो फिसलते ही जाते हो। ये सब तुमको मैं पहले ही बताए दे रहा हूँ, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि तुम्हारे साथ जो हो रहा है वो पहली बार नहीं हो रहा, वो सदा से होता आया है और सदा होता रहेगा। इसी तरीके से अब माया का जो पलटवार है वो भी बहुत प्रत्याशित है, बिल्कुल अनुमानित है, एक्सपेक्टेड। माया का ये पलटवार भी हमेशा से होता रहा है और हमेशा से होता आएगा। ये तो खेल है जिसमें ढर्रे बंधे हुए हैं। हम्म, इस पक्ष के लोगों के क्या उपाय हैं, क्या पैतरे हैं, मैं उनसे भी परिचित हूं, और उस पक्ष के लोगों के पास किस तरह की नीति है, क्या स्ट्रेटजी है, क्या युक्ति है, मैं उससे भी परिचित हूं। इधर के दांव पेच भी जानता हूं, उधर के भी। हम्म,
जी सर।
तुम गौर से देख लो कि तुम्हें पहली मंजिल का पक्ष लेना है या दूसरी मंजिल का। तुम गौर से देख लो कि इस खेल में तुम किसके साथ खड़े हो, इस पक्ष के साथ या उस पक्ष के साथ। तुम जिसका समर्थन करोगे वो जीत जाएगा। एक बड़ी अर्थपूर्ण कहानी है। एक दादी अपने पोते को कहानी सुना रही थी। कहती है कि हम सब के भीतर दो भेड़िए होते हैं, एक काला और एक सफेद, और दोनों भेड़िए हमेशा आपस में गुत्थम गुत्था होते हैं, उनकी लड़ाई चल रही होती है। पोते ने पूछा, दादी जीतता कौन सा भेड़िया है? दादी ने कहा, तुम जिसका समर्थन करो, तुम जिसके साथ खड़े हो जाओ वो जीत जाएगा। तुम्हारे भीतर भी पहली मंजिल और दूसरी मंजिल में द्वंद्व चल रहा है, तुम जिसका समर्थन करोगे तो मंजिल जीत जाएगी। माया के पास अपना कोई बल नहीं होता, माया तुम्हारे बल पर, तुम्हारी ऊर्जा पर चलती है। तुम उसका समर्थन नहीं करो वो गिर जाएगी, और तुम उसके प्रयत्नों में अगर जरा भी सहभागी हो गए तो वो जीत जाएगी। तुमने बहुत अच्छा करा है कि आज बात कर ली, और कोई तरीका होता नहीं है बचने का, यही है, बात कर लो। दूसरी मंजिल को बचाने का एक ही तरीका है, बताए दे रहा हूं, दूसरी मंजिल पर जाके बैठ जाओ।